सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल बटन दबाएं लेक्टेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड नमस्कार सागत है आपका अपने चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं एक स्नैक उसे बोलते हैं चकली तो चकली हम बहुत ही जल्द बनाएंगे जैसे इंस्टेंट वे से बना रहे हैं इसके लिए हमेचे यह राइस फ्लार यह मैंने 200 ग्राम चावल का आटा लिया है और यह मैंने 50 ग्राम बेसन लिया है 50 क्राम के करीब बेसन है जैसे कि जितना भी आटा ले रहे हूं उसका चौथा हिसा हमने बेसन ले लिया है आदा चमच हमने हिंग ली है आदा चमच हमने हल्दी ली है आदा छोटा चमच हमने जीरा लिया है आदा चमच ही हमने अजवायन ली है यही मेरे पास लाल मिर्ची एक चमच लिया है मैंने यह ज्यादा कड़वी नहीं है इसलिए एक चमच लिया है अगर आपके विच्छी थोड़ी कड़वी है तो आधा ले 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 आधा चमच मैंने लिया है गरम मसाला नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है और यह मैंने चार छोटे चमच ओयल लिया है इसे हम गरम करके डालेंगे इसमें यह मैंने दो चमच तिल लिये हैं सफेद वाले और यह मिशीन है जिसे हम चकली बनाएंगे अब चकली बनाने के लिए बाओल लेते हैं उसमें हम अपना चाबल काटा डाल लेते हैं बेशन बेशन कर देते हैं आप जो ड्रइभ मसाले हैं हम सब डालएंगे इसके अदर हल्दी डाल दी, लाल मेच, गरम मसाला और हीन डाल दी, जीरा, और ये तिल है हमारे पास वाइट, ये डाल दीए, अजवायन और नमक, ये सब चीजे हमने इसके अंदर डाल देनी है, अब सब चीजे डाल के हम इसे एक पर मिक्स कर देते हैं, और इसमें अब जैगर ओयल, ओ इसे बिल्कुल अच्छी तरह मिक्स करना है, कि चावल के आटे में ये जो आयल है, बिल्कुल अच्छी तरह आ जाए, एक ही जगह न रह जाए, इस तरह थोड़ा मसल लेंगे, हाथों में रखके, ये लीजे, ये ओयल मिक्स हो चुका है, अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर, एक मुलायम डॉब ना लेंगे, बहुत जादा आपने सर्खत नहीं करना, क्योंकि चावल काटा है, वो फूलता है, तो अगर बहुत टाइट कर दोगे आप, ये फिर मिशीन में चल अब ये डो हमारा रेडी है, अब इसमें पानी और नहीं डालना, इसको हमने ओयल लगा कर, ये थोड़ा सा बिल्कुल एक ड्रॉब पानी लगा कर, इसको ही गठा कर लेना है, और पांच मिनट के लिए से रस के लिए रख देते हैं, उसके बाद हम इसकी चकली बनाने शु अब ये डो को रखे हुए पांच मिनट हो गए है, अब ओयल लगाएंगे हाथों में थोड़ा सा, और इसको हम दो बार मेशीन में डालेंगे, इसको इस तरह थोड़ा लंबा कर लेते हैं, इस तरह लंबा करके एक साइड में रख लेते हैं, और इसे भी, और अब हमने क्य जो हमारी प्लेट है, इसके उपर भी हम ओयल लगा देंगे थोड़ा सा, और इसके उपर भी हलका सा ओयल हमने लगाना है, अब इस प्लेट को इसके अंदर सेट कर देते हैं, इसके अंदर मैंने ये जाली लगा दी है, और अब डोग को डालेंगे, अब इसे बन कर देते हैं, बन करने के बाद अब इसको थोड़ा थोड़ा प्रेस करेंगे, तो ये दो इसमें से देखे निकलना शुरू हो जाएगा, अब इसकी चकली बनने शुरू होगी, तो आब एक प्लेट लेते हैं, अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं, पहले हम थोड़ा सा इस तरह सुर्मान शुरू करेंगे थोड़ा सा पीछ लेके जाएंगे बढ़ाकर पिर आगे लिएंगे थोड़ा सा पीछ लेके जाते है और बढ़ाने के बाद इसको आगे लिया आते है यह देखिए सिंक कितनी अच्छी शेप आ Bronze Aaa अब दूसरी बनाइएंगे हलका सा इसको राउंड दे देते हैं थोड़ा से पीछे लेकर जाएंगे इसे यहां से तोड़कर इसके उपर चिपका देंगे तो यह दिखिए इनकी शेप कितनी अच्छी आ गई है यह चकली देखिए हमने रेडी कर लिए अब हम इने फ्राइ करेंगे अब ओयल हमारा गर्म हो चुक है अब हम इसमें एक एक करके चकली को डालते है एक बार में हम चार पांच पीस फ्राइ कर लेंगे अब इने हम पर्टेंगे इनको हमने बीच बीच में पर्टी करना है और बिलकुल करंची होने तक इने प्राइ करना है अब देखिए यह बिलकुल करेंची हो गई है और अब इसकी जो तलने की अवास थी वह भी बंद हो गई है अब हम इसे निकाल देते हैं बार और सेकिंड लॉट को हम इसी तरह फ्राइ कर लेंगे ठंडा होने पर यह क्रेंची बहुत ज्यादा हो जाती है तो अभी गरम को जब ठंडी हो जाएंगी थोड़ी सी तब आप इने चेक करो इससे हमने इसे टीशू पेपर पर निकाल लिया है और जो इसकी फ्लेम है वो आपने मीडियम रखनी है इसे अपने हाई फ्लेम पर बिलकुल नहीं पकाना अब सेकिंड लॉट को भी हम इसी तरह फ्राइ जाएंगी जब यह अपने आप उपर आ जाती है तो आप इने पल्टोगे जब तक यह उपर नहीं आती तब तक इनको पल्ट ना नहीं है तो यह तूट जाएंगे अब इसी तरह हमने सारी चकली प्राइ कर लेनी है प्लेम को मैंने मीडियूम रखा है बिल्कुल अब पहले लो रखा था अब मैंने इसको मीडियूम कर दिया अब हम इने हलका सा चेक कर लेंगे यह हो चुकी है उपर से तो इसे हम इस तरह पल्टी कर देते हैं और इसे क्रंची होने तक फ्राइ करते हैं अब यह लॉट भी हमारा रेडी हो गया है अब हम इसे भी बाहर निकाल लेते हैं तेल को आपने अच्छी तरह निचोड़के निकालने अब देखिए चकली को मैंने सर्फ कर दिया है यह देखने में कितनी अच्छी लग रही हैं आप इसे चाय के साथ कॉफी के साथ किसी भी टाइम खा सकते हो और बचों को टीफन बगारे में भी दे सकते हो तो बहुत यह तेस्टी होती है तो मैं आपको तोड़के दिखाती हूँ यह कितनी करंची बनी है यह देखिए इसके वाज कितनी अच्छी आ रही है यह देखिए यह बहुत करंची है आप इसे डिब्बे में स्टोर करके रख लीजिए तांकि आप कभी भी इसे इसका टेस्ट ले सकते हो अगर आपको हम इस वीडियो को लाइक त्रू किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आगे मिलेंगे हम किसी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई